अस्सलामुअलैकुम। Mehro Stitching में मैं आपको खुश आमदीद कहती हूँ। आज मैं शलवार के बचे हुए पीस से 18 माह की बच्ची की फ़्रॉक की cutting और Stitching आपके साथ शेयर करूँगी। शलवार के cutting के बचे हुए पीस, दो पीस लेके मैं बॉडी की cutting करूँगी। सबसे पहले मैंने इसकी चौड़ाई ली है। इसकी चौड़ाई जो है वो साढ़े बारह ले रही हूँ। साढ़े बारह पे निशान लगाने के बाद मैंने पीस की cutting कर ली है। अब मैं बॉडी की लंबाई लूँगी। बॉडी की लंबाई तैयार जो है वो छः इंच है, उसमें एक इंच में मार्जिन ऐड कर रही हूँ। सात इंच सात इंच पे निशान लगाया है। दोनों तरफ सात इंच पे निशान लगाने के बाद बॉडी का पीस मैंने कट कर लिया है। इसका क्रॉस बैक जो है वो तैयार आठ इंच है, हाफ इंच इसमें मैं मार्जिन ऐड कर रही हूँ। क्रॉस बैक का निशान लगाने के बाद मैं शोल्डर cutting करूँगी। फोर पॉइंट फाइव इंच पे मैंने शोल्डर का निशान लगाया है। उसके बाद मैं इसकी चेस्ट का निशान लूँगी। ग्यारह इंच इसकी चेस्ट तैयार है। साढ़े दस इंच इसकी कमर है। शोल्डर की मैंने गुलाई कर ली है। कंधे की गुलाई करने के बाद मैंने दरमियान में उसका हाफ किया है। जिस जगह से हाफ किया था उधर हाफ इंच की मैं लाइन लगाऊंगी अंदर की तरफ। उसके बाद इसकी फ्रंट शेप दूंगी। ये हमेशा कपड़े के फ्रंट साइड की जो है वो शेप होती है। उसके बाद शोल्डर के पास से ऊपर क्रॉस बैक के ऊपर मैं हाफ इंच का निशान लगा रही हूँ। डेढ़ इंच गले का मार्जिन छोड़ के मैंने तिरछी लाइन लगा के तिरछी लाइन लगाने के बाद मैं गले की गुलाई दूंगी। गले की जो चौड़ाई थी वो मैंने डेढ़ इंच लगाई है और इसकी जो गहराई है फ्रंट जो है वो टू पॉइंट फाइव होगी और back two point just two point होगी।
उसके बाद कंधे की cutting कर ली है। चेस्ट से कमर तक शेप दे ली है। क्रॉस बैक की हाफ़ इंच की शेप फ्रंट और बैक दोनों पीसीस की होती है। जिस जगह मैंने drafting की थी फ्रंट और बैक गले की, उस सेम उसी पे मैंने cutting कर ली है। हाफ़ इंच क्रॉस बैक की cutting की है। उसके बाद फ्रंट और बैक नेक दोनों की मैं सेम cutting कर रही हूँ। आप चाहें तो बैक की लहदा से drafting कर सकते हैं और फ्रंट की लहदा से, लेकिन मैंने इकट्ठी की है। डेढ़ इंच इसकी चौड़ाई थी और दो इंच इसकी गहराई थी। बैक की दो इंच गहराई पे मैंने कट लगाने अब दो इंच मैंने गले की गहराई रखी थी। अब जो बटन टेक के लिए वो मैं तीन इंच का निशान लगा के कट लगा रही हूँ। आप इस कट को कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। ये बैक पीस है। अब मैं हाफ़ इंच की फ्रंट शेप दूंगी। ये कंधे की शेप हमेशा बॉडी के फ्रंट वाले हिस्से की होती है। Drafting मैंने इसकी पहले कर ली थी। Drafting किए हुए हिस्से पे मैं अब cutting कर रही हूँ। मैंने फ्रंट और बैक नेक इकट्ठी cutting की थी। अब मैं फ्रंट पीस को हाफ़ इंच नई drafting करके उसकी cutting करूँगी। इसकी चौड़ाई और गहराई में आप कमी बेशी कर सकते हैं। उसके बाद मुझे अरेब पट्टी के लिए कपड़ा चाहिए। मैंने एक कपड़ा लिया, उसको तकून, उसकी तकून बनाई है और इसकी चौड़ाई जो है वो मैंने एक इंच ली है और लंबाई आप अपनी चॉइस के मुताबिक ले सकते हैं। मैंने तीन अरेब पट्टियाँ काटनी हैं, एक मैं फ्रंट नेक पे लगाऊंगी और दो जो है मैं स्लीवलेस मैंने रखे हुए हैं, frock को स्लीवलेस रखा है तो दो अरेब पट्टियाँ मुझे स्लीव्स में काम आएंगी। ये ऐसे लगेगी। Stitching के लिए ये pink colour का फ्लावर है, ये मैं डेकोरेशन के लिए तौर पे यूज़ करूँगी और साथ pink colour की लेस है। सबसे पहले मैं बॉडी के फ्रंट नेक की जो है वो मगज़ी लगाऊंगी। एक इंच चौड़ाई में ये मैंने अरेब में पीस काटा हुआ था। एक पैर के वक्फे पे मैं सिलाई लगा रही हूँ। उसके बाद इसके अंदर हल्के हल्के मैं कट लगाऊंगी। छोटे छोटे कट लगाने की वजह से ये मोड़ने में आसानी हो जाती है।
इसको मैं अंदर की तरफ फोल्ड कर रही हूँ ऐसे। इसकी सफाई जो है वो मैं बाडी के फ्रंट वाले हिस्से की तरफ ला रही हूँ। ऊपर वाले हिस्से पे नफासत सी ये गुलाई में आएगी। बाडी के फ्रंट नेक की मगज़ी लग चुकी है। अब मैं बैक साइड की बटन टेक बनाने के लिए जो मैंने पीस रखा हुआ था उसको लगाना शुरू करती हूँ। जिस जगह से मैंने इसकी cutting की हुई थी सेम उसी के ऊपर मैं सिलाई लगाऊंगी। एक पैर के वक्फे पे मैं सिलाई लगा रही हूँ। बाडी का जो सीधा हिस्सा है वो नीचे की तरफ है और जो उल्टा हिस्सा है उसके ऊपर मैं सिलाई लगा रही हूँ। जब भी कार्नर आता है इधर से निहान से स्टिचेस लगाएं। बैक साइड की सिलाई लगाने के बाद मैं बटन टेक वाला जो कपड़ा है उसको एक या सवा इंच जितना आप चौड़ा रखना चाहते हैं उसके मुताबिक drafting करके उस पीस को कट कर लें। मैंने ये एक इंच चौड़ा रखा है और ये थोड़ा थोड़ा अंदर फोल्ड होने के बाद तकरीबन पौना इंच जो है वो बच जाएगा। ड्राफ्ट किए हुए हिस्से के हिस्से के मुताबिक मैं इसकी cutting कर रही हूँ। उसके बाद जिधर मैंने सिलाई लगाई थी एक पैर के वक्त एक पैर का वक्फा छोड़ के उधर से मैं cutting कर लूँगी। बटन टेक का जो लंबे वाला कट था उसके अंदर मैं छोटे छोटे दो कट लगा रही हूँ ताकि सीधा करने में आसानी हो जाए। उसके बाद इसको प्रेस लगा लें। प्रेस लगाने के बाद बाडी के फ्रंट वाले हिस्से और बैक वाले हिस्से की मैं क्रॉस बैक की सिलाई लगा रही हूँ। दोनों तरफ सिलाई को डबल करें ताकि ये खुल ना जाए। सिलाई हमेशा पुख्ता लगाएं। दोनों तरफ की क्रॉस बैक की सिलाई लगाने के बाद मैं बाडी के बैक साइड पे जो मैंने बटन टेक वाला ही कपड़ा लगाया था उसके ऊपर सिलाई लगाऊंगी। बैक साइड की जो सिलाई है वो लग चुकी है। उसके बाद बाडी का जो है वो मैं सेंटर करूँगी।
बॉडी का सेंटर करने के बाद इसके साथ मैंने फ्रिल अटैच करनी है। फ्रिल जो है वो फ्रिल के ऊपर मैं हाथ से खींचने वाली चुनट वो बना रही हूँ। चुनट वाला फ़्राक है तो इसके लिए मुझे कपड़े के ऊपर दो सिलाइयाँ लगानी पड़ेंगी। मशीन का टांका जो है वो मैं बड़े साइज़ पे कर लूँगी, फुल साइज़ के ऊपर मैं दो सिलाइयाँ लगाऊँगी। एक एक पैर के वक्फे पे दो सिलाइयाँ लगेंगी। फ्रिल के दोनों हिस्सों पे मैं दो दो सिलाइयाँ लगाऊँगी। सिलाइयाँ लगाने के बाद फ्रिल के ऊपर वाले हिस्से पे जो दो धागे आपको नज़र आएंगे, आपने उन दोनों धागों को खींचना है। आहिस्ता आहिस्ता खींचे तो चुनट पड़ जाएंगे। ये देखें इस तरह बहुत ही प्यारी चुनट्स लग रही हैं। उसके बाद इसको बॉडी के साथ अटैच करना है। ये दो सिलाइयाँ लगी हुई हैं, इनके दरमियान में जो स्पेस है इसके दरमियान में मैं सिलाई लगाऊंगी जो कि बॉडी और फ्रिल दोनों को आपस में अटैच करेगी। फ्रंट बॉडी को मैंने फ्रिल के एक हिस्से के साथ अटैच कर लिया है। अब फ्रिल को बैक साइड के साथ अटैच करूँगी। जो दो सिलाइयाँ लगी होती हैं इनके दरमियान में सिलाई आती है हमेशा। एक सिलाई जो है वो मैं खोल दूँगी बाद में और एक सिलाई जो है वो कपड़े के अंदर की तरफ आ जाएगी। ये दो सिलाइयाँ इसलिए लगाते हैं ताकि चुनट्स बरकरार रहें, खुले ना चुनट्स। एक सिलाई की वजह से जो है बाज़ू का चुनट्स का सीक्वेंस बरकरार नहीं रहता, इसलिए दो सिलाइयाँ लगाते हैं। एक को हम बाद में खोल देते हैं और एक को अंदर की तरफ रखते हैं। ये देखें बहुत ही प्यारी लग रही हैं। उसके बाद मैं स्लीव्स के ऊपर अरेब पट्टी लगाऊंगी। अरेब पट्टियाँ मैंने cutting के दौरान ही काट के रख ली थी। अरेब पट्टी एक इंच चौड़ी है, इसको मैं जो है शोल्डर के उल्टी साइड से लगाना शुरू कर रही हूँ, क्योंकि अगर मैं इसको सीधी साइड पे करूँगी तो इसकी सफाई उल्टी साइड पे जाएगी, इसलिए मैं उल्टी साइड से रख के इसको लगा रही हूँ। और इसकी जो सफाई है, नफासत है, वो टर्न होके सीधी साइड पे आ जाएगी। इसके अंदर भी मैं छोटे छोटे कट लगाऊंगी। अरेब पट्टी लगाने का तरीका सेम है, जिस तरह मैंने गले का अरेब पट्टी लगाई थी इसी तरह मैं शोल्डर की भी लगा रही हूँ। थोड़ा सा फोल्ड किया और उसके बाद इसके ऊपर मैं कंकर की सिलाई लगा लूँगी दोनों तरफ।
कंकर की सिलाई लगाने के बाद ये देखें माशाल्लाह बहुत ही प्यारी अरे पट्टी लग चुकी है। अब बारी आती है फ़िटिंग की। तो फ़्राक की जो फ़िटिंग थी वो चेस्ट से है ग्यारह इंच और कमर से है साढ़े दस इंच। आप इसमें कमी बेशी भी कर सकते हैं। बच्चों की जो है वो बॉडी के हिसाब से, क्योंकि कुछ बच्चे वीक होते हैं, कुछ नॉर्मल होते हैं, कुछ हेल्दी होते हैं, तो आप उस हिसाब से बच्चों की फ़िटिंग रख सकते हैं। ये जो साइज़ है, इस बच्ची का साइज़ जो है वो ग्यारह इंच चेस्ट है और साढ़े दस कमर है। उसी हिसाब से मैं इसकी फ़िटिंग की सिलाई लगा रही हूँ।
फिटिंग की सिलाई लगाने के बाद नीचे से मैं इसको पुख्ता कर रही हूँ। उसके बाद शोल्डर के पास जिस जगह से मैंने फिटिंग की सिलाई लगाना शुरू की थी, उधर जो कपड़ा होता है उसको नीचे की तरफ फोल्ड करके उसको पक्का कर लें। उसके ऊपर मशीन की मदद से सिलाई लगा लें। अब बारी आती है दामन की, यानी कि घेरा फोल्डिंग की। इसको मैं बारीक जिस तरह मर्दाना घेर होता है उसको फोल्ड करते हैं, उसी तरह इसको फोल्ड कर रही हूँ। बारीक कन्नी जो है इसकी वो फोल्ड करूँगी मैं। घेरे की सिलाई लग चुकी है। अब मैं हाफ़ इंच चौड़ी जो है वो लेस लगा रही हूँ। जिस जगह से मैंने बारीक फोल्डिंग की है उसी की, उसी सिलाई के ऊपर मैं रख के लेस भी लगा रही हूँ। लेस लगाते हुए ये ध्यान रखें कि जिस जगह से हमने स्टार्ट किया होता है उसी जगह पे आके इसको पुख्ता करना है। बाज़ औक़ात इसकी फ़िनिशिंग अच्छी नहीं आती, लेकिन आप कोशिश करें कि उसको अच्छी तरह फिनिशिंग करें इसकी, ताकि लेस ख़राब ना हो। अगर इसको हम पुख्ता करेंगे, इसके ऊपर दो से तीन स्टिचेस मशीन की मदद से लगा देंगे तो बाद में आपको आसानी होगी। ये देखिए माशाल्लाह से लेस लग चुकी है। उसके बाद जो फ्लावर है वो मैं बॉडी पे लगा रही हूँ। और बैक साइड पे आप टीच बटन भी यूज़ कर सकते हैं, हुक भी लगा सकते हैं। मैंने इसकी जो है बैक साइड पे हुक लगाई है और फ्रंट पे जो है वो रेडीमेड फ्लावर लगाया। आप इस तरह का घर में भी बना सकते हैं। आज की वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में बताना मत भूलिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। दुआओं में याद रखिएगा। इंशाल्लाह एक नई वीडियो के साथ हाजिर होंगी। अल्लाह हाफिज़।